जी नमस्कार, आप सभी को आपके अपने चैनल पे स्वागत करते हैं। और मैं इस वीडियो में option strategy बताने वाला हूं जो कि आपने YouTube पे शायद पहली बार ये वीडियो देख रहे होंगे। ऐसा वीडियो आपको YouTube पर अभी तक नहीं मिला होगा जिस स्ट्रैटेजी को मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो ये स्ट्रैटेजी आपका ऑप्शन बाइंग का है, चाहे आप banknifty या nifty दोनों सेगमेंट में किसी में भी ट्रेड करते हैं, ये स्ट्रैटेजी आपको उसमें अप्लाई करना है। सबसे पहले स्ट्रैटेजी को एक्सप्लेन करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि लाइक से मोटिवेशन मिलता है। और कमेंट कर कर के ज़रूर बताइएगा कि ये स्ट्रैटेजी आपको कैसा लगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो इस स्ट्रैटेजी में सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको nifty का चार्ट पे मैं इस स्ट्रैटेजी को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इस स्ट्रैटेजी को इम्प्लीमेंट करने के सबसे पहले टर्म एंड कंडीशन, आपका जो टाइम फ्रेम होगा वो थ्री मिनट्स का होगा। यहाँ पे लिख लीजिए, टाइम फ्रेम आपका थ्री मिनट्स के होंगे। और ये स्ट्रैटेजी आपको फर्स्ट थ्री मिनट के कैंडल के क्लोजिंग पे ही ट्रेड लेना है, यानी कि नौ बज कर के यहाँ पे नौ बज कर करके आपको उन्नीस मिनट पे आपको ट्रेड में इंटर करना है। नौ बज कर करके उन्नीस मिनट पे इस ट्रेड में आपको इंटर करना है। टर्म कंडीशन क्राइटेरिया क्या होगा इस वीडियो में हम लोग आगे जानेंगे। तो ये आपका फर्स्ट सेटअप हो गया कि टाइम फ्रेम आपका थ्री मिनट्स का हो गया। और इस ट्रेड में हम लोग इस option strategy को नौ बज कर के उन्नीस मिनट पे हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे। क्यों करेंगे तो पहले यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो स्टार्टिंग का जो मोमेंटम होता है ऑप्शन के लिए, हमें ऑप्शन में पैसा कब बनता है, जब हम मोमेंटम को कैच कर पाते हैं, मोमेंटम को ट्रेड कर पाते हैं, तब हमें एक अच्छा प्रॉफिट मिलता है। तो मार्केट ओपन होते 15-20 मिनट 25 मिनट तक मोमेंटम मार्केट में बहुत अच्छा रहता है, तो उस क्राइटेरिया में हमको इसको अप्लाई करके एक अच्छा प्रॉफिट बनाना है। तो चलिए अब सेटअप को मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले जैसे ही नौ पंद्रह वाले यानी कि फर्स्ट थ्री मिनट के कैंडल का क्लोजिंग होगा तो इसकी हाई और इसकी लो को हम लोग यहाँ पे मार्क कर देंगे। यहाँ पे मैं इसको कलर को यहाँ पे रेड कर देता हूँ, क्योंकि ऊपर की साइड रेसिस्टेंस माना जाता है और नीचे के टाइम साइड सपोर्ट माना जाता है। तो ये आपका हो गया। अब इस रेंज को हम लोग मेजर कर लेंगे कि ये कितना पॉइंट का रेंज है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो अप्रोक्स 103 पॉइंट, यानी कि 100 का मोटा मोटी हम लोग लेके चलेंगे कि 100 का ये रेंज है। अब इसमें हमें क्या करना होगा कि इसके ऊपर वाला लेवल को मेजर करना होगा कि ऊपर वाला जो रेसिस्टेंस लेवल है 17,820 का है और नीचे वाला जो लेवल है यहाँ पे 17,713 का है। तो एक इसमें आप देखेंगे कि जो सत nifty में अगर मान लीजिए कि सत्रह हज़ार सात सौ पच्चीस के ऊपर रहेगा तो हम लोग यहाँ पे जो स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करेंगे सत्रह हज़ार सात सौ पचास का। अगर इसके नीचे रहा तो हम लोग सत्रह हज़ार सात सौ का स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करेंगे, यानी कि पच्चीस का हम लोग यहाँ पे राउंड फिगर लेके चलेंगे। तो अब हमें यहाँ पे दो स्ट्राइक प्राइस ऐड करना होगा इस कैंडल के क्लोजिंग होने के बाद तुरंत। एक हमें ऊपर वाला यानी कि सत्रह हज़ार आठ सौ की कॉल को हमें ऐड करना होगा और यहाँ पे नीचे अगर देखेंगे तो सत्रह हज़ार सात सौ की पुट को हमें ऐड करना होगा। ये जैसे ही कैंडल क्लोजिंग देगा ये स्ट्राइक प्राइस को हमें मेजर कर करके सेलेक्ट करना होगा और सेलेक्ट कर कर करके दोनों स्ट्राइक प्राइस को बाई कर लेना होगा। तो मैं यहाँ पे चार्ट पे आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे आप देखेंगे कि सत्रह हज़ार आठ सौ की कॉल है और यहाँ पे सत्रह हज़ार सात सौ की पुट है। ये दोनों कब बाई करना है, नौ बज कर के उन्नीस मिनट पे इसको ओपन होते ही बाई कर लेना है। तो अगर यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे नौ बज कर के उन्नीस मिनट का कैंडल यानी कि इसकी ओपनिंग प्राइस एक सौ अड़तालीस रुपये है। कितना है इसकी ओपनिंग प्राइस? एक सौ अड़तालीस रुपये इसकी ओपनिंग प्राइस है। तो सपोज that मोटा मोटी थोड़ा सा पॉइंट इधर उधर हो सकता है, ये नहीं कि डेफिनेट एक सौ अड़तालीस पे ही बाई होगा, ये थोड़ा पॉइंट इधर उधर हो सकता है। तो ये मोटा मोटी मैं यहाँ एक्सप्लेन करने के लिए, समझाने के लिए एक सौ अड़तालीस लेकर के चल रहा हूँ। तो एक सौ अड़तालीस इसकी ओपनिंग है, एक सौ अड़तालीस पे बाई कर लेना है। और इसकी अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसकी नौ उन्नीस वाला कैंडल की इसकी ओपनिंग एक सौ तीस पे है, यानी कि पुट को मैंने एक सौ तीस पे बाई कर लिया, इसको बाई कर लिया। अब इसमें हमें क्या करना है कि जैसे ही दस बजे का कैंडल क्लोज होगा उसमें हमें दोनों में से ट्रेड से एग्जिट हो जाना है, यानी कि दस बज कर करके हमें दस, जैसे ही दस बजे वाला कैंडल क्लोज होगा हम वहाँ से मार्केट से एग्जिट हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम मेजर करेंगे कि दस बजे वाली कैंडल की क्लोजिंग क्या है। तो यहाँ पे देखेंगे तो दस बजे वाली कैंडल की क्लोजिंग यहाँ पे एक सौ छः रुपये है। तो यहाँ पे हम मार्क कर देते हैं क्लोजिंग कैंडल एक सौ छः। थोड़ा सा राइटिंग इधर उधर होगा तो आप लोग देख लीजिएगा। और इसकी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसकी क्लोजिंग दस बजे की जो कैंडल है ये कितना पे होता है, क्लोजिंग है एक सौ सतासी। तो इसकी क्लोजिंग हो गई एक सौ सतासी, इसकी क्लोजिंग हो गई एक सौ सतासी। हमने बाई कितना पे किया, एक सौ अड़तालीस पे, और इसको सेल कितना पे किया, एक सौ छः पे। तो अगर हम लोग एक सौ अड़तालीस और एक सौ छः में माइनस करेंगे तो यहाँ पे हमें बयालीस रुपया का अप्रोक्स लॉस होता है एक लॉट में, यानी कि बयालीस पॉइंट का हमें यहाँ पे लॉस मिलता है। अगर हमें इसमें अगर देखें तो इसमें हमें प्रॉफिट कितना का होगा, तो अगर इसमें मोटा मोटी अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे संतावन पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा। यहाँ पे संतावन पॉइंट का हमें प्रॉफिट होता है, लॉस बयालीस पॉइंट का और प्रॉफिट संतावन पॉइंट का। अगर यहाँ पे हम लोग संतावन और माइनस बयालीस को अगर यहाँ पे माइनस करें तो अप्रॉक्स पंद्रह पॉइंट का हमें यहाँ पे प्रॉफिट निकल के आता है। अगर पंद्रह इंटू nifty का एक लॉट पचास का होता है तो पंद्रह इंटू पचास करें तो यहाँ पे अप्रोक्स जो हमारा टोटल प्रॉफिट होगा वो सात सौ पचास रुपया का प्रॉफिट इन ए वन लॉट होगा। तो ये Strategy बार बार इसको देखिएगा जब तक नहीं समझ में आएगा आपको। अगर एक लॉट में भी अगर सात सौ पचास रुपया प्रॉफिट होता है नो रिस्क नो टेंशन के साथ, तो बहुत बड़ी बात है। जितनी बड़ी क्वांटिटी उतनी बड़ी प्रॉफिट। लेकिन मैं अगर जो नए हैं उनको एक सजेशन देना चाहूँगा कि पहले आप प्रॉफिट बनाना सीखें। छोटा प्रॉफिट से शुरुआत होता है, बूंद बूंद घड़ा भर। तो आप स्टार्टिंग प्रॉफिट बुक करने की कोशिश कीजिए। अगर एक लॉट में सात सौ पचास रुपया भी कमा रहे हैं तो बहुत बढ़िया है। तो इस Strategy को आप इंप्लीमेंट करके देखिए, आप बाईस ट्रेडिंग सेशन में मात्र ऐसा चार ट्रेडिंग सेशन ही होगा जो आपको लॉस होगा, और लॉस भी कितने होंगे, दस या बीस पॉइंट से ज़्यादा का लॉस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। लेकिन जिस दिन मार्केट ट्रेंडिंग हो जाएगा, it means कि जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि ट्रेंडिंग मार्केट नौ बजकर के उन्नीस मिनट वाला अगर यहाँ पे Strategy को इम्प्लीमेंट किया होगा तो मार्केट वन वे यहाँ से एक अपसाइड के मोमेंटम कंटिन्यू किया है। और ये वन वे का मतलब है कि एक साइड का जो प्रीमियम होगा बहुत तेज़ी से बढ़ेगा और एक साइड का प्रीमियम आपके स्लो स्लो डीके होगा, लेकिन वन साइडेड आप बहुत अच्छे प्रॉफिट में होंगे। तो आप इस Strategy को यूज कीजिए। मुश्किल से मुश्किल आपको हफ और मंथ में आपको चार मंथ की अगर बात करें तो चार से पाँच एसएल मिलेंगे आपके, पंद्रह से सोलह ट्रेडिंग डे एज आपके प्रॉफिट में होंगे। तो ये Strategy को इम्प्लीमेंट करें और अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब, Video को लाइक कर करके कमेंट हमें ज़रूर करके बताइएगा कि ये कैसा आपको Strategy लगा। धन्यवाद।